हेलो डियर स्टूडेंट, हम स्टडी कर रहे हैं Quantitative Aptitude. हमारा क्वेश्चन है, A and B can do a piece of work in eight days, B and C can do it in twenty four days, while C and A can do it in sixty by seven days. In how many days can C do it? Options दिए हैं A sixty, B forty, C thirty and D ten. Question पूछ रहा है कि कोई काम को ए एंड बी आठ दिन में कर लेते हैं, ठीक है, उसी काम को बी एंड सी मिलकर चौबीस दिन में करते हैं, और अगर उस काम को सी एंड ए करते हैं तो वह साठ बटे सात दिन में करते हैं। हमें बताना है कि अकेले सी, सिर्फ सी उस काम को कितने दिन में कर लेगा, ठीक है। ऑप्शंस दिया है साठ, चालीस, तीस, दस। ये क्वेश्चन है जो RRB 2011 में पूछा गया था, ठीक है, और ये Time & Work से है, ये क्वेश्चन Time & Work से है। तो क्वेश्चन के अनुसार देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन के अनुसार दिया हुआ है कि ए एंड बी किसी काम को कितने दिन में करते हैं, आठ दिन में, इसलिए according to question A plus B equals to one by eight, यानी कि एक दिन में वो अगर पूरे काम को आठ दिन में करते हैं तो एक दिन में काम का एक बटा आठ भाग करते हैं वो, ठीक है। इसलिए हमने इक्वेशन निकाला कि A plus B equals to one by eight और इसे इक्वेशन ए मान लिया। अब ए इक्वल्स टू हो जाएगा one by eight minus B. Next दिया है बी एंड सी उस काम को कितने दिन में, चौबीस दिन में करते हैं, इसलिए B plus C equals to one by चौबीस। तो इसको इक्वेशन टू मान लिए। अब बी हमारा क्या हो जाएगा, B equals to one by चौबीस माइनस सी। नेक्स्ट दिया है जबकि सी एंड ए उस काम को कितने दिन में करते हैं, साठ बटे सात दिन में, यानी कि C plus A equals to हो जाएगा सात बटे साठ इक्वल्स टू, इसको इक्वेशन थ्री मान लिए। अब ए निकालेंगे तो ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, साठ बटे सात बटे साठ minus C, seven by sixty, सात बटे साठ माइनस सी, ये हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे पूछा है कि क्वेश्चन में सी उस काम को कितने दिन में कर लेगा। हम इस इक्वेशन को ऐड कर देते हैं, adding the equation one two and three, इस इक्वेशन को ऐड करते हैं। तो जब हम ऐड करेंगे तो ये होगा A plus B plus B plus C plus B plus C plus A equals to हो जाएगा एक बटे आठ प्लस एक बटे चौबीस प्लस सात बटे साठ, ये हो जाएगा। अब टू ए है, टू बी है, टू सी है, तो टू को हम कॉमन निकाल लेते हैं बाहर, इसलिए A plus two into A plus B plus C of whole equals to होगा, इसको हम ऐड करेंगे तो इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम इसका कितना होगा, एलसीएम हो जाएगा इसका 240, ठीक है। ये आठ से कितना बार में, यानी कि आठ तीस प्लस फिर चौबीस से जाएगा दस बार में, प्लस ये साठ से जाएगा चार बार में, यानी कि चार इंटू सात अट्ठाईस प्लस अट्ठाईस, ठीक है। अब इसको जोड़ देते हैं, two into A plus B plus C equals to होगा तीस प्लस दस प्लस अट्ठाईस, यानी कि अड़सठ बटे दो सौ चालीस ये हो जाएगा, ठीक है, अड़सठ बटे दो सौ चालीस। अब क्या करना है कि हमें सी का वैल्यू निकालना है, ओनली सी उस काम को कितने दिन में कर लेगा, ये क्वेश्चन में पूछा, इसलिए हम ए और बी का वैल्यू पुट कर देंगे, ठीक है। इसको इक्वेशन चार मान लेते हैं और इस इक्वेशन में ए और बी का वैल्यू पुट कर देंगे। ए और बी का वैल्यू जिसमें सी का टर्म्स हो उस वैल्यू को इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, क्योंकि हमें सी का ही वैल्यू फाइंड करना है, सी का वर्क फाइंड करना है कि वह कितने दिन में वर्क को पूरा कर लेगा। इसलिए ए का वैल्यू पुट करेंगे जब, तो टू इंटू सात बटे साठ माइनस सी ये होगा, माइनस प्लस होगा तो वन बाय चौबीस माइनस सी, फिर है प्लस सी इक्वल्स टू अड़सठ बटे दो सौ चालीस। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो c minus C plus C ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा टू इंटू सात बटे साठ प्लस एक बटे चौबीस minus C equals to अड़सठ बटे दो सौ चालीस। टू इंटू इसका एलसीएम लेंगे तो एलसीएम इसका कितना हो जाएगा आपका, आप लोग भी कोशिश कर सकते हैं, इसका एलसीएम लेके देख लीजिए, ये होगा एक सौ बीस, एक सौ बीस आप साठ से एक सौ बीस यानी कि दो बार में चौदह प्लस फिर ये जाएगा पांच बार में तो पाँच माइनस एक सौ बीस सी इक्वल्स टू अड़सठ बटे दो सौ चालीस ये होगा। अब इसको दो से एक सौ बीस कट जाएगा साठ बार में, ठीक है, और ऊपर वाले इक्वेशन को ऊपर वाले इक्वेशन को अभी ऐड नहीं हम कर सकते हैं, सिर्फ चौदह प्लस पाँच ऐड होगा तो उन्नीस माइनस एक सौ बीस सी बाई सिक्सटी यानी कि साठ इक्वल्स टू अड़सठ बटे दो सौ चालीस। फिर ये क्या हो जाएगा, इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो उन्नीस माइनस एक सौ बीस सी इक्वल्स टू अड़सठ इंटू साठ बटे दो सौ चालीस। ठीक है, अब ये कटे जाएगा साठ से चार बार में और ये सत्रह बार में, ठीक है, इक्वल्स टू फिर उन्नीस माइनस एक सौ बीस इक्वल्स टू होगा सत्रह। अब उन्नीस माइनस सत्रह, उन्नीस माइनस सत्रह इक्वल्स टू एक सौ बीस सी इक्वल्स टू हो जाएगा, सी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा दो बटे एक सौ बीस। सी इक्वल्स टू हो जाएगा हमारा दो बटे एक सौ बीस। अब दो बटे एक सौ बीस यानी कि ये कट जाएगा साठ बार में, वन बटे सिक्सटी, यानी कि सी एक दिन में उस काम का एक बटे साठ भाग कर लेता है। ठीक है, ये हमने निकाल लिया। तो हमने जो रेसिप्रोकल माना है A plus B equals to one by eight, यानी कि उसी टाइप से माना है, इसलिए सी एक दिन में उस काम को एक बटे साठ भाग कर लेता है, इसलिए पूरे काम को वो कितने दिन में कर लेगा, साठ दिन में कर लेगा। ठीक है, पूरे काम को वो कितने दिन में कर लेगा, साठ दिन में कर लेगा, क्योंकि वह एक दिन में काम का एक बटा साठ भाग कर लेता है, इसलिए सी इक्वल्स टू हो जाएगा सिक्सटी, यानी कि सी जो है उस काम को साठ दिन में पूरा कर लेगा। तो सिक्सटी हमारा जो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए है वो हमारा करेक्ट होगा। तो क्वेश्चन में जो पूछा था कि A and B can do a piece of work in eight days, B and C can do it in twenty four days, while C and A can do it in कितना में साठ बटे साठ बटे सात days, in how many days can C do it. ठीक है, तो एक इसका आंसर कितना आ गया sixty, answer option A sixty. तो ये था हमारा आज का question. For more update subscribe please. Thank for watching.